सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे Vikas Lifecare लिमिटेड ने अपने क्वार्टर फोर के जो आंकड़े हैं वो कंपनी के द्वारा पब्लिश कर दिए गए हैं। साथ के साथ आप देखोगे कुछ एक अनाउंसमेंट्स होते हुए नजर आई है क्वार्टर फोर में। क्या क्या अनाउंसमेंट्स हुई है वो भी हम डिटेल में जानेंगे। जैसा कि आप देखोगे अनाउंसमेंट्स की बात हो तो आप देखोगे कंपनी जो अभी फंड रेज करने जा रही है वन करोड़ का। जी हाँ, एक सौ पचास करोड़ का फंड रेज करेगी, जिसके अंदर आप देखोगे सौ करोड़ जो रुपये जुटाएगी कंपनी किसके थे, आप देखोगे Q I P, F C C B यानी फॉरेन कन्वर्ट करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड हो गए, ए डी आर एस हो गए, जी डी आर एस हो गए, या फिर एफ पी ओ के थ्रू जो ना भी इतना जो फंड है वो जुटाने के लिए परमिशन जो भी है वो मिल चुकी है। उन सब के साथ साथ आप देखोगे राइट इशू के जरिए जो कंपनी फंड रेज करेगी वो है फिफ्टी करोड़ का। जी हाँ, फिफ्टी करोड़ का राइट इशू के जरिए फंड रेज करने जा रही है। तो ये हो गई भी अनाउंसमेंट। और इन सब के साथ साथ आप देखोगे कुछ एक अपॉइंटमेंट्स हमें देखने को मिली है। जैसा कि आप देखोगे यहाँ पर अपॉइंटमेंट जो मिला है वो यहाँ पर आप देखोगे mister Chandan Kumar as a director, ठीक है, या फिर कम चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के रूप में, सीएफओ के रूप में जो भी इनको चुना गया है कंपनी के लिए। तो चलिए भाई अब देखते हैं इसके जो रिजल्ट्स आए हैं वो कैसे आए और इन सब का क्या बेनिफिट हमें आगे देखने को मिलेगा। हम बात करेंगे कंसोलिडेटेड नंबर्स को लेकर, जो ऑल फिगर दे रखी है इन रुपीज लाख में दे रखी है। तो चलिए भाई जानते हैं इसके यहाँ पर आपको ईयर एंडेड और यहाँ पर आपको क्वार्टर एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिल रहे हैं। अगर बात करें टोटल इनकम या टोटल रिवेन्यू की, तो अब की बार आप देखोगे भी छियासी सौ छब्बीस लाख यानी कि छियासी करोड़ छब्बीस लाख का हमें जो अभी इनकम देखने को मिली है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में एक सौ तैंतीस करोड़ की इनकम थी। तो प्रीवियस क्वार्टर से आप देखोगे इनकम में फॉल आया है। वहीं अगर बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस पर, तो वहाँ पर हमें जो अभी इनकम में एक अच्छा खासा जंप देखने को मिला है। इस साल चार सौ अड़तालीस करोड़ की इनकम रही है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में तीन सौ चवालीस करोड़ की इनकम, प्रीवियस ईयर में तीन सौ चवालीस करोड़ की इनकम। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इनकम में जंप है, but quarter on quarter basis में इनकम में काफ़ी ज़्यादा फॉल आया है। वहीं अगर बात करें इसके टोटल एक्सपेंसेस को लेकर, तो टोटल एक्सपेंस जो रहे हैं अब की बार वो काफ़ी ज़्यादा हाई रहे हैं। जैसा कि आप देखोगे एक सौ अट्ठारह करोड़ छियासठ लाख के, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में तो एक सौ एक करोड़ के एक्सपेंस थे। तो अभी एक्सपेंस में इतनी बढ़ोतरी क्यों हुई है, चलिए आपको कारण बताते हैं इसका। पीछे आपने देखा होगा अभी कंपनी के द्वारा ढाई सौ करोड़ के आसपास जो भी निवेश किया गया था किसके अंदर, मिष्टान फूड्स में, जहाँ पर राइस को लेकर, बासमती राइस को लेकर जो है वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते नजर आई है। और बहुत सारी जो अर्धसैनिक आपने देखा होगा अर्धसैनिक को अधिग्रहण किया, वहाँ पर पैसा खर्च हुआ और काफ़ी जगहों पर आपने देखा होगा पैसा खर्च किया गया। इसी वजह से आप देखोगे एक्सपेंस में बढ़ोतरी हुई है और जो इसके रिवेन्यू वो थोड़े टूटते नजर आए हैं। वहीं अगर बात करें इसके ईयर ऑन ईयर बेसिस पर एक्सपेंस, तो वहाँ पर भी आप देखोगे भी एक्सपेंसेस में जंप रहा है, बट अब की बार जो इसका रिवेन्यू है वो आप देखोगे इसके एक्सपेंस से कम है, तो इसका मतलब कंपनी को लॉस हुआ है। जी हाँ, कितना लॉस हुआ चलिए वो भी देख लेते हैं। भी लॉस या प्रॉफिट फॉर द पीरियड में बात करूँ तो अब की बार जो रिजल्ट्स आते नजर आए हैं वह छब्बीस करोड़ इक्यासी लाख लॉस में हमें देखने को मिले हैं क्वार्टर अगर बात करें मार्च क्वार्टर में। वहीं अगर बात करें प्रीवियस क्वार्टर में तो तेईस करोड़ का प्रॉफिट था। तो प्रीवियस क्वार्टर से आप देखोगे रिजल्ट्स काफ़ी ज़्यादा ख़राब आए हैं। ख़राब आने के पीछे रीज़न क्या रहे हैं वो भी आपको बता दिया। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर आप देखोगे रिजल्ट्स में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। इसका प्रॉफिट आप देखोगे तकरीबन पंद्रह करोड़ टू पंद्रह करोड़ हमें माइनस में देखने को मिला है इसी ईयर, जबकि प्रीवियस ईयर में अट्ठाईस करोड़ चौरानवे लाख प्रॉफिट में थी कंपनी। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी लॉस में है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी लॉस में है, क्योंकि एक्सपेंस काफ़ी ज़्यादा हाई रहे हैं इसी वजह से। तो आगे चलकर आप देखोगे स्टॉक में थोड़ी बहुत गिरावट आ सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म विजन से जिन लोगों ने इसके अंदर पैसा लगा रखा है, हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार क्वान्टिटी उठा कर रखी हुई है, तो लॉन्ग टर्म के लिए रखी है। ये शेयर आप देखोगे एज ए लॉन्ग टर्म में काफ़ी हाई रिटर्न आपको निकाल कर दे सकता है। क्वार्टर फोर के बाद आप देखोगे स्टॉक में एक बिग फॉल भी बन सकता है, क्या पता ट्वेंटी परसेंट तक भी स्टॉक टूट सकता है, तो वहाँ पर वो एक मौका होगा नीचे के लेवल से स्टॉक को फिर से कंसिडर करने का। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, और ये नोट्स आप लोग जो है डिटेल में वीडियो को पॉज करके पढ़ लेना। Thank you for watching the video.